नमस्कार दोस्तों साथियों, चौधरी जी एजुकेशन के इस यूट्यूब एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है, अभिनंदन है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि भोला पासवान शास्त्री कृषि महाविद्यालय पूर्णिया में आप कैसे और किस कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। बिहार के छात्रों को इस महाविद्यालय में एडमिशन लेने के लिए कौन सा फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा और बिहार के बाहर के छात्रों को इसमें एडमिशन लेने के लिए कौन सा फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा। इस महाविद्यालय में आपको एक साल का फीस कितना देना पड़ेगा और इस महाविद्यालय में किस कोर्स के लिए कितना सीट है, इस महाविद्यालय का आईसीआर रैंकिंग क्या है और इस महाविद्यालय में आपको कितना स्कॉलरशिप मिलता है और कितना आपको बुक के लिए पैसा मिलता है। इस महाविद्यालय में आपको जितनी सुविधाएँ दी जाती है, हम कोशिश करेंगे कि उस सारे सुविधाओं के बारे में आप लोगों को इस वीडियो में जानकारी दें। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुंच जाए। तो दोस्तों भोला पासवान शास्त्री कृषि महाविद्यालय जो कि बिहार के पूर्णिया जिले में स्थित है, यह महाविद्यालय बिहार कृषि विश्वविद्यालय के अंतर्गत आता है और बिहार कृषि विश्वविद्यालय का पूरे भारत में यानी कि आईसीएआर का जो रैंकिंग होता है उसके अकॉर्डिंग उसका अठारहवां स्थान है। इस महाविद्यालय में बिहार के छात्रों को एडमिशन लेने के लिए बीसीईसीई यानी कि Bihar combined entrance competitive examination को क्रैक करना पड़ता है। उसका आपको फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा, एग्जाम देना पड़ेगा, आपको पास होना पड़ेगा, उसके बाद इसमें एडमिशन आपको मिलेगा। और बिहार से बाहर के जो भी स्टूडेंट हैं उसको इसमें आईसीएआर, आईसीएआर का जो एग्ज़ाम होता है वो देकर इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। आईसीएआर का एग्ज़ाम के थ्रू बिहार के भी कैंडिडेट्स आ सकते हैं, लेकिन बीसीईसी के थ्रू केवल ही बिहार के कैंडिडेट्स आ सकते हैं। भोला पासवान शास्त्री कृषि महाविद्यालय पूर्णिया में आपका बीएससी एग्रीकल्चर कोर्स के लिए कुल सीट है साठ, जिसमें इक्यावन सीट बिहार के कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व रहता है और नौ सीट है जिसपे ऑल इंडिया से मतलब कहीं से भी स्टूडेंट इसमें एडमिशन ले सकते हैं आईसीएआर के थ्रू। और इसमें आपको बीएससी एग्रीकल्चर कोर्स के लिए जनरल कास्ट को एडमिशन के टाइम में फर्स्ट सेमेस्टर में दस हज़ार पच्चीस रुपया देना पड़ता है और प्रति सेमेस्टर आपको उनतीस सौ पचहत्तर रुपये देने पड़ेंगे। बीसी और ईबीसी कास्ट को एडमिशन के टाइम में आठ हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये देने पड़ेंगे और प्रति सेमेस्टर आपको सत्रह सौ पचहत्तर रुपये देने पड़ेंगे। और एस सी एस टी के जो भी कैंडिडेट्स हैं उनको एडमिशन के टाइम में आठ हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये देने पड़ेंगे और प्रति सेमेस्टर तेरह सौ पचहत्तर रुपये देने पड़ेंगे।
और अब हम बात करते हैं स्कॉलरशिप की। तो बिहार कृषि विश्वविद्यालय का जितना भी कॉलेज है, चाहे वो आपका पूर्णिया हो, भागलपुर हो, आपका सहरसा हो, किशनगंज हो, कोई भी कॉलेज हो, तो उसमें आपका जो स्कॉलरशिप है वो दो हज़ार रुपये प्रति माह के अकॉर्डिंग आपको दिया जाता है। और साल में आपको छः हज़ार रुपया आपको बुक के लिए दिया जाता है। इसका भी नियम क्या जो कहा जाए वो है, तो इसके लिए एक मार्क्स निर्धारित किया गया है, उतना मार्क्स अगर आपका आएगा तो ही आप स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। और अब हम बात करते हैं कि इस महाविद्यालय में छात्र छात्राओं को क्या-क्या फैसिलिटीज़ दी जाती हैं। तो सबसे पहले हम क्लास की बात करते हैं। तो इस महाविद्यालय में छात्र छात्राओं को एक डिजिटल क्लास प्रोवाइड कराया जाता है, जिसमें बहुत ही योग्य जो कहा जाए, बहुत ही योग्य शिक्षक और शिक्षिका इसमें छात्र छात्राओं का क्लास लेते हैं। और यहाँ पे छात्र छात्राओं को विशेष प्रकार का पुस्तकों का अध्ययन करने के लिए एक पुस्तकालय की भी व्यवस्था है। यहाँ पे छात्र छात्राओं को रिसर्च करने के लिए एक बेहतर लैब की सुविधा प्रदान की जाती है। यहाँ पे छात्र छात्राओं को फ्री वाईफाई की सुविधा प्रदान की जाती है। और यहाँ पे छात्र छात्राओं को रहने के लिए एक बहुत ही शानदार हॉस्टल की व्यवस्था है। यहाँ पे एक बेहतर सभागार की भी व्यवस्था है, जिसमें एक बहुत सारा जो टाइम होता है उस टाइम में आपका यहाँ पे प्रोग्राम कराया जाता है और बहुत सारी सुविधाएँ हैं जो इसमें छात्र छात्राओं को दी जाती है। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आप चैनल को सब्सक्राइब किए होंगे। तो धन्यवाद, thanks for watching.